लेटेस्ट अपडेट्स और ताजातरीन खबरों के लिए TV1 इंडिया लाइफ को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत दिए नवी मुंबई की क्राइम ब्रांच पुलिस ने आईपल क्रिकेट मैच पर सट्टा लगा रहे चार बुकियों को रंगे हाथ गिरफतार कर लिया है एक प्रेस कॉन्फरेंस में आयुकत बिपिन कुमार सिंग ने बताया कि चार आरोपियों से आठ मोबाइल और कैश समेट 3,20,000 का माल बरामद हुआ है देखे रिपोर्ट नवी मुंबाई में चल रहे आईपियल मैच पर सट्टा लगाते हुए रंगे हाथ पकड़े गए है इनसे आठ मोबाइल फोन और कैश समेट कुल 3,20,000 का माल बरामद हुआ है प्रेस कॉन्फरेंस में अपर आयुक्त डॉक्टर जैजादव, सहा आयुक्त क्राइम महेश गुरे, डिसीपी क्राइम सुरेश मेंग्डे, एसीपी कजानन राथोर और क्राइम पी आयस शत्रुगन माली समेट कई अधिकारी मौजुद थे आये सुनाते है वारदात को लेकर पुलिस आईक्त ने क्या कुछ कहा पुलिए भी हो सकता है, तो कहीं करते हैं, लेकिन हमारे अरिया में पतला कि यहां पे लोग कर रहे हैं, तो तुरंट करवाई किया है, बाकि यह लोग कहीं बाहर भी जागे करते हैं, कहीं और भी जागे करते हैं, कुछ चार लोग हैं, मैस के जो भी उनके पास जो इन्फर कर सकते हैं लेकिन यह तो लिम्टिड है कि चार लोगों ने वो इंफर्मेशन वे किया है वीडर रिपोर्ट टीवीवन इंडिया लेटेस्ट अपडेट्स और ताजातरीन खबरों के लिए टीवीवन इंडिया लाइब को सब्स्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकोन को दवाना मत देए